हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत बेहतर होंगे। तो आज फिर से मैं एक और नई वीडियो लेके आ चुका हूँ और जैसे कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, आज हम बात करने वाले हैं private bank के बारे में कि इंडिया में टोटल कितने private bank है और कौन-कौन से उनके हम नाम जानने वाले हैं इस वीडियो में। दोस्तों मैं आपको बता दूं, हमने अपने चैनल पे एक प्लेलिस्ट शुरू की है जिसमें आपको हर संडे को एक बैंक रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाती है। तो जिन्होंने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है उनको तो पता ही होगा, और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल देने वाला हूँ private bank के बारे में, तो इस वीडियो को पूरा देखना, साथ ही साथ वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर देना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा नाम जान लीजिए, मेरा नाम है निमेश पनेरी, आप देख रहे हैं मेरा चैनल approx Tech. चलिए चलते और जान लेते हैं कौन कौन से private bank अपने इंडिया में है टोटल।
फर्स्ट जो हमारा private bank आता है वो है हमारा एक्सिस बैंक। ये तीन दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर की बात करी जाए तो मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। एम डी एंड सी की बात करी जाए तो अमिताभ चौधरी इसके एम डी एंड सी है। नेक्स्ट जो हमारा बैंक आता है वो है हमारा H D F C bank. अगर इसकी फुल फॉर्म की बात करी जाए तो हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन इसकी फुल फॉर्म है। आप देख सकते हो इसकी डिटेल में नीचे दे रखी है, स्टेबलाइज कब हुआ था, हेडक्वार्टर कहाँ है और एम डी एंड सी कौन है। नेक्स्ट जो हमारा बैंक आता है वो है हमारा आई सी आई सी आई बैंक। ये उन्नीस सौ चौरानवे में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर वडोदरा में। एम डी एंड सी की बात करी जाए तो संदीप बख्शी इसके एम डी एंड सी ई ओ है। और नीचे इसकी फुल फॉर्म देख सकते हो, the industrial credit and investment corporation of India. इसके बाद जो हमारा बैंक आता है वो है हमारा बंधन बैंक। ये 2015 में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर की बात करी जाए तो कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है। एम डी एंड सी ओ की बात करी जाए तो चंद्रशेखर घोष इसके एम डी एंड सी ई ओ है। चेयरमैन डॉक्टर अनूप के सिन्हा है, तो आप देख सकते हो। इसके बाद जो हमारा बैंक आता है वो है सी एस बी बैंक। इसकी फुल फॉर्म की बात करी जाए तो कैथोलिक सीरियन बैंक इसकी फुल फॉर्म है। और नीचे आप दे, देख सकते हो पूरी डिटेल मैंने दे रखी है। इसके बाद हम अपने नेक्स्ट बैंक की तरफ आ जाते हैं। नेक्स्ट जो हमारा बैंक है वो है हमारा सिटी यूनियन बैंक। 1904 में ये स्टेबलाइज हुआ था और तमिलनाडु में इसका हेडक्वार्टर है। बाकी डिटेल आप नीचे देख ही सकते हो, मैंने दे रखी है। इसके बाद जो हमारा बैंक आता है वो है हमारा धनलक्ष्मी बैंक। इसकी डिटेल भी पूरी दे रखी है मैंने, कब स्टेबलाइज हुआ था, 1927 में स्टेबलाइज हुआ था। केरला में इसका हेडक्वार्टर है, जे के सी वी एम इसके एम डी एंड सी ई ओ है, तो ये पूरी डिटेल दे रखी है। इसके बाद जो हमारा बैंक आता है वो है हमारा डी सी बी बैंक, जो कि 1930 में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर की बात करी जाए तो मुंबई में, और इसके एम डी एंड सी और चेयरमैन आप देख सकते हो नीचे दे रखे हैं। नेक्स्ट जो हमारा बैंक है वो है हमारा फेडरल बैंक। ये 1927 में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर इसका केरला में और एम डी एंड सी ओ की बात करें तो श्याम श्रीनिवास इसके एम डी एंड सी ओ है। नेक्स्ट जो हमारा बैंक आता है वो है हमारा आई डी बी आई बैंक। ये स्टेबलाइज हुआ था उन्नीस सौ चौंसठ में। हेडक्वार्टर की बात करी जाए तो मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। एम डी एंड सी ओ इसके राकेश शर्मा और चेयरमैन इसके एन आर कुमार है। तो आप देख सकते हो इसमें पूरी डिटेल मैंने दे दी है। नेक्स्ट जो हमारा आता है वो है हमारा यस बैंक। ये भी एक private bank है और इसका भी आपने नाम सुन रखा होगा। ये हमारा 2004 में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में, एमडी एंड सीईओ की बात करें तो इसका Prashant Kumar MD and CEO है। चेयरमैन इसके सुनील मेहता है। नेक्स्ट फिर हमारा जो बैंक आता है private bank, वो है हमारा नैनीताल बैंक। ये 1922 में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर इसका नैनीताल में ही है। एमडी एंड सीईओ की बात करें तो दिनेश पंत इसके एमडी एंड सीईओ है। इसके बाद जो हमारा बैंक आता है private bank, वो है हमारा साउथ इंडियन बैंक। यह उन्नीस सौ उनतीस में स्टेबलाइज हुआ था और केरला में इसका हेडक्वार्टर है। एमडी एंड सीईओ और चेयरमैन आप देख सकते हो, दोनों मैंने नीचे दे रखे हैं। इसके बाद हमारा जो बैंक आता है private bank, वो है हमारा कोटक महिंद्रा बैंक। इसका भी आपने नाम सुन रखा होगा। ये स्टेबलाइज हुआ था 2003 में। हेडक्वार्टर की बात करी जाए तो मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। एमडी एंड सीईओ की बात करें तो उदय कोटक इसके एमडी एंड सीईओ है। चेयरमैन है इसके प्रकाश आपटे। और इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट बैंक आता है वो है हमारा कर्नाटका बैंक। ये 1924 में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर इसका मंगलुरु कर्नाटका में है। एमडी एंड सीईओ की बात करें तो महाबलेश्वर इसके एमडी एंड सीईओ है। नेक्स्ट जो हमारा बैंक आता है वो है हमारा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। इसकी फुल फॉर्म की बात करें तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फाइनेंस कंपनी इसकी फुल फॉर्म है। ये 2015 में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में और एमडी एंड सीईओ इसके वी वैद्यनाथन है। तो आप देख सकते हो फोटो भी दे रखा है। नेक्स्ट जो हमारा बैंक आता है वो है हमारा इंडसलैंड बैंक, जो कि उन्नीस सौ चौरानवे में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर पुणे में। और एमडी एंड सीईओ की बात करें तो सुमंत कातपलिया इसके जो है एमडी एंड सीईओ है। इसके बाद नेक्स्ट जो हमारा बैंक आता है वो है हमारा केवीबी, मतलब करूर वैश्य बैंक, और ये 1916 में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर इसका तमिलनाडु में और चेयरमैन की बात करें तो मिस्टर एन एस श्रीनाथ इसके चेयरमैन है। इसके बाद नेक्स्ट जो हमारा बैंक आता है वो है हमारा आरबीएल बैंक, रत्नाकर बैंक। ये उन्नीस में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में और एमडी एंड सीईओ आप देख सकते हो मिस्टर विश्वावीर आहूजा है। इसके बाद नेक्स्ट जो हमारा बैंक आता है वो है हमारा तमिलनाडु मर्चेंटाइल बैंक, जो कि 1921 में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर इसका तूतुकुंडी में है और एमडी एंड सीईओ की बात करें तो के वी रामामूर्ति इसके एमडी एंड सीईओ है। इसके बाद जो हमारा लास्ट private bank आता है वो है हमारा जम्मू एंड कश्मीर बैंक, जो कि 1938 में स्टेबलाइज हुआ था। हेडक्वार्टर की बात करें तो श्रृंगार में इसका हेडक्वार्टर है। एमडी एंड चेयरमैन इसके राजेश कुमार चिबर है। तो आप देख सकते हो हमारे टोटल 21 बैंक के private bank, जो कि मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, तो हमने इस वीडियो में कवर कर लिया है। तो आपको पता चल गया होगा इंडिया में टोटल 21 private bank है और हमने सारे private bank कवर कर लिए, आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे। तो उम्मीद है आप सबको पता चल गया होगा कितने private bank है और कौन-कौन से है। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर सब्सक्राइब कर देना और अगर कोई भी डाउट आता है तो कमेंट में जरूर बताइएगा। तो फिर मिलेंगे आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।